आज जसी डिफ्रेंशल जमेटरी दे अगले क्वेस्चन्स नूँ डेस्कस करांगे एक्जाम्पल्स नूँ तो कैल्पूलेट देखो एक एक क्वेस्चन में कराणा एदे नाल्दियां सारियां जेडिये एक्जाम्पल्स तुसी आप करनी हैं सो फर्स्ट है कैल्कूलेट फर्स्ट फंडामेंटल मेंगनीचूड ओफ दा साटेकोल हैलिकोड गिवन बाए उडिक्वेस्चन दित्ती एक्स इकल तो यू कॉस पाई यू साइन फाई जैट इस इकल तो सी फाई सो यह दे बारे तो नो पता ही है कि जड़े फर्स्ट फंडामेंटिक मेंटल जड़े हुंदे हैं मेंगनीचूड वो केड़े केड़े हुंदे हैं वो हुंदे साटेकोल ए ए एफ ते जी है उस तो बाद एल एम ते एन आ जाते हैं नो पहले क्वेस्चन दा मैं सुलूशन करें जा रहे हैं साटेकोल एक्स दी वैल्यूज देती हैं एक्स है यू कॉस फाई वाई है यू साइन फाई और जड़ है सी फाई सी ते फाई सी साटेकोल कॉंस्टेंट है यू ते फाई साटेकोल पैरामीटर आगे अगर पैरामीटर आगे तो एदे तो आर वैक्टर किता लिखी दा एक्स कॉमा वाई कॉमा जड़ एक्स आगया यू कॉस फाई फिर आगया यू साइन फाई फिर आगया सी ते फाई तो इन्हों सी एक्स कॉमा वाई कॉमा जड़ दे फॉर्म विच इन्हों रिप्रेजेंट करता है उस तो पाद ए एफ लिख सानों चाहिए है हमदे आर वन वैक्टर तो वहाँ देखो वैक्टर में यूस कारें है तो वैक्टर नोटेशन जिरूर यूस काते हैं So this is equal to cos of phi, sin of phi और this is 0, क्योंकि मैं differentiate किदना का रहा है, u न So r1 vector मतलब differentiate with respect to u r2 vector differentiate with respect to phi So r2 vector, ये आगया, कर ली r by कर ली phi So this is equal to, first value, minus u sin of phi, u cos of phi और third आगया साधे कोल, c दे बराब बार, so it is with respect to phi So first fundamental form क्या हमदा, e, so which is equal to r1 vector square और ये किदे बराब्ब्र आगया, ये आगया, r1 vector dot product r1 vectors This values, तो तुसी आज एड़ा तो अटकोल r1 पे आगया, ये दा अपने आपना ली dot product कर दी So first आजेगा, cos phi, cos phi, so cos square phi dot product पता न, plus साधे कोल, अगली term multiply होगी Sin square phi, plus अगली term होगी, so 0 square, so this is equal to 1 तो e दी value, आज भी find out कर ली, y दे बराब्ब्र से, उस तो बाहर, f दी values और f क्या होंदा, r1 vector dot r2 vectors So तो आटेकोल r1 vector भी प्या, ये दे ब्राब्ब्र हा, so this is r1 vector, this is r2 vector, तो dot product लई है So पहला ये दी इदे ना multiply, तो e आगया, minus u cos phi sin phi फिर उस तो बाहर, ये दी इदे ना multiply, so plus साटेकोल u sin phi cos phi और उस तो बाहर, साटेकोल ये दी इदे ना multiply, so which is equal to 0 So सारे आंदार जूड कीता तो 0 दे प्राब्र आगया तो f दी वैल्यूज, साटेकोल 0 आगया, और e दी वैल्यूज 1 आगया बोन रहा है साटेकोल, e, f, and g एक युण दा r1 vector दा r2 vector दा square So this is r2 vector dot product r2 vectors So this value is equal to, ये दा dot product लिया u square, sin square, 5, plus article u square, cos square, 5, u square, common card law So e आगया, u square दे प्राब्र, so this is the value of g So e भी find कर लिया, अच्छा, एक रह गया दा part So u square, नाल दे नाल, साटेकोल, r2, 3, c वी दा है So c दा प्लस साटेकोल, c square So पहले दे विच्छों, u square, so u square, sin square, 5, plus cos square, 5, u square है जागा Plus article c square, so this value is equal to u square plus article c square So this is a, साटेकोल g, so साटेकोल first fundamental form दे विचे, e, f, g, बहुत सिंपल जै question असी कीता है वो find out काले, ओने इते साटेकोल f दी value 0 आ रहे तो असी पाढ़ चुके यहाँ अगर f दी value 0 हो जबे, तब parametric curves के तद यह हो लिया, orthogonal, ठीक है? वो कुछ यह नहीं हागा पर by chance इतद दे question अगर तो नो यह प्रूव करना जबे, कि prove that the parametric curves are orthogonal तो ओदे नाल की होजेगा f दी values नो अप जीरो करता है, वो तावी r1 vector ते dot product r2 अगर 0 हो गया तो अगर जीरो हो गया, तो साटेकोल parametric curves जबे जबेंगा, उस साटेकोल orthogonal हो गया तो इस तरहां दा कोई भी question आजवे, उन्हों असी सौंग कर, तो अगला मेरे कुल question आज़ां दा, उस question दे विज़े, गिवन दित्ता है, show that, show that, curves, साटेकोल दू curves देती है, curves, by setting the angle, by setting the angle, की का, तो साटेकोल एक करवा, by setting the angles, between parametric curves, between parametric curves, parametric curves, सान पता, एक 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 एंदे, u equal to constant, the v equal to constant, so this is, given by, given by, e into du square, minus g into dv square, and this value is equal to 3, एक साटेको जीरो दे प्राबर आचे है, so एन्नों ही आपा simplify भी कार्सा देया, एन्नों आपा simplify केता कार्सा देया, एक कमेंट जेरा मैं, whatsapp बांद कारता, इन्ने नहीं तब टांग करी जाना, now, so this is a edu square, और एदे तो ही साटेकोल minus this आगे, so एदे तो ही अशी कह सकते हैं, this part, square root of e into du minus square root of g into dv, एक वैल्यू 0 होगे, और दूजा एदे तो ही फेक्टराइज करते, square root of e into du plus square root of साटेकोल g into dv plus अली टरम 0 होगे, so this is my question, this is my statement, तो पहला ता question समझो, question तो अर्टिकल दो पैरामेट्री करब्स है, so अगर मैं किसे भी करब दी गल करा, if I take कोई भी पॉइंट, surface दे होते, कोदे कोडिनेट की होते u,b, this values, so we have two पैरामेट्री करब्स, एक पैरामेट्री करब्स ला ले लिए this, एनो माल ला तुसी u equal to constant, एक आ गया, एक नो u लेना, और दूसरे नो असी पैरामेट्री करब्स ला ले लिया, v equal to constant, एक साथ को दो करब्स लो ले लिए, फिर एक थर्ड करब्स है, जेड़ी इननो bisect कर रही है, bisect दा मतलब same angle ते ये दोनो करब्स लो जेड़ी है, वो divide कर रही है, so वो अपन थर्ड करब्स जेड़ी bisect कर रही है, वो ले लिए this करब्स, so this is a curve which bisect the u constant and v equal to constant, so दोना नो उदे सामनाल साथ को bisect कर लिए, उन्स दिस पैरामिट्री करब्स, अगर एक दा unit vector लेलमा एक है, और हो दी values आजेगी r1 by square root of e, और दूजे दा r2 by वैसे दा r1 हुंदा, पर unit vector कर दो हुएगा, जदो होदे modulation उन्हों divide कर दे लिए, so remember that, साथ को होद, कि जड़ा unit vector उन्दा पैरामिट्री करब्स था, o u constant थे v constant था, so एदे जड़े vectors आगे, ए आगया, 1 by square root of e, comma 0, जिस साथ है, so एक यह direction coefficient of u equal to constant, एदे direction coefficient 0, comma 1 by under root g, यह यार भी रख रहा है, यह आपा पिछली result था, find out भी कितने सी, तो तुसी यह सी इन्हों यार भी रख रहा है, so ए जड़ी करब है, एदा directional coefficient, directional coefficient ए आगया, उद्दा direction ratio होने सी 1 0, एदा होना सी 0 1, पर directional coefficient, साथिकोल ए दे किने आगया, दिस दे प्राबबर, और एदा साथिकोल direction coefficient ए दे प्राबबर आगया, और एदा direction coefficient असी मान लईए, d u by ds, दूजा ले लिए, d v by ds, जो मैं बोले है, तुसी लिखना भी है, so तिनना दे direction coefficient आगया, तिनना करब्स दे, और एक अरब bisect कर रही है, bisect कर रही है, तो दोना दा angle साथिकोल की होजेगा, same होजेगा, so मन लोग जड़ा इस करब दा एदे नाल angle है, वो मैं theta 1 ले लेना, और एदे नाल angle theta 2 लेना, bisect बाच कर लेना, so this करब making angle theta 1 with this, ठीक है जी, दो directional angle, जानिक इस direction ते इस directional angle हागा theta 1, उस तो बाद, फिर इस direction ते इस directional angle हा theta 2, so what is cos of theta 1, so cos of theta 1, एदा थाएदा dot product लेए, को साथिकोल के ना आगया, की फार्मूला हम दा, ए, पहला लाई दा, ए, उस तो बाद, इस values, one way under routing, और उस तो बाद, साथिकोल, du by ds, ये फार्मूला हो गया, उस तो बाद साथिकोल की होंदा, f, f दिस आगया, और f तो बाद, एदी multiplication, एदे ना, एदी multiplication, एदे ना, ठीक है जी, so f आगया, common, one by under route e, into dv by ds, दूजे ना, zero, into du by ds, cross multiplication हो, cos of angle दा फार्मूला लागता है, third आगया, साथिकोल, g, फिर आगया, zero, ना, लागया, साथिकोल, dv by ds, so a term आगी है, so a दे तो, cos of theta 1, असी find out कर साथ है, cos of theta 1, simplify किता, so one by square root of e, common हागया, अंदर आगी values, e into du by ds, ठीक, ओ, इस टर्म तो आगी, one by under route e, common, e into du by ds, उस तो बाद, दूजी टर्म सिर्फ आ रहें दी है, so a आगया, plus साथिकोल, f into dv by ds, तो इन वसी, equation number 1 माल ले, ठीक है, so a साथिकोल, cos of theta 1 दी values आगी, similarly, cos of theta 2, उससे टांगना, दो direction हाचे angle, उन्हों सिंप्लिफाइं करोगे, 1 by square root of g, आजेगा, फिर आजेगा, f into du by ds, plus साथिकोल, g into dv by ds, उससे टांगना, ये साथिकोल, equation number 2 आगी, so cos angle होदा, find होगया, cos angle, दोजे दा, find out होगया, और क्योंकि हो करब bisect का रहें, दोनों direction, it implies cos of theta 1, which is equal to plus minus cos of theta 2, plus sin साथिकोल, interval bisector चे, तो नाल साथिकोल की आगे, क्योंकि दोनों the modulus values same होगी, तो साथिकोल आगे, plus minus साथिकोल, sin आगे, positive लेना, जोदो internal bisector होगे, और negative जोदो external bisector होगे, तो साथिकोल plus minus आगे, तो positive करदो होगे, जोदो internal bisector होगे, और negative करदो होगे, जोदो external bisector होगे, तो अपना, internal bisector चल रहे हैं, तो असी positive लेना, positive लेना, तो यह दी value substitute करते हो, 1 by square root of e into, this value is, e into du by ds, फिर आ गया, f into dv by ds, इतर आ गया, 1 by square root of g, उन पर positive values लेली, so this is f into du by ds, और उस्तो बाद g आ गया, dv by ds, this values आ गया, so it implies, 1 by under root e into this values, so यह नों असी plus ले, internal bisector करके, so simplify करो, simplify किता, तो we get e into e g minus f square, this values, into du square, which is equal to g into, फिर e g minus f square, into dv square, और असी already पढ़िया है, e g minus f square, greater than 0 लही था सी, जैने कि non-zero है, जे non-zero है, तो साथे call, या पस चल, cancel हो जानेगे, this term, and this term, so what we get, we get, e d u square, minus g d v square, equal to 0, so which is our required equation, तो एनों अपना, अगर factorize करना, दो पार्ट दे विच, तो साथे को की बांजेगा, यह बांजेगा, square root of e into d u, minus square root of g into d v, और नाल आगया साथे को, product, square root of e into d u, plus square root of g into d v, which is equal to 0, so either first 0, second 0, तो साथे को यह आगया, square root of e into d u, minus square root of g into d v, यह बाल आगया, नाल दे नाल, square root of e into d u, plus square root of g into d v, equal to 0, so which is our result, so इस टांग देनाल, असी find out कार साथे हैं, condition, जदों कोई वी करव, जिरियां सानो direction गिवना, ओ साथे को बाइसेक्ट का रहिया, पैरामेट्रिक करव जनो बाइसेक्ट कर दिया, उस तो बाग साथे को अपा, अगले क्वेस्चन दिकाल करिए, तो अगला क्वेस्चन साथे को आजन दा कि find the fundamental magnitude और वो साथे को फंडामेंटल magnitude क्या है, third question, find the fundamental magnitude, this question, और इस question क्या है, normal to the surface, तो नॉर्मल था की फारवन होंदा, R वेक्टर क्रॉस R टू वेक्टर्स गूवर H, ठीके, X दी वैल्यूस, Y दी वैल्यूस, दी जैट दी वैल्यूस, ये सानू गिवन दित्ते हैं अप्थे, फाइस ये थे, वी कार्ता, तो अगेन, दिस टाइप इस वेरी इंपॉर्ट, उन दिखो, अप्पा, F, G, H देगेचे, जदो इन्वार्मेंट होगी, तो साटे को सेकंड फार्म तक अप्पा, चला गे, सेकंड फार्म में, R1, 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 2, तो, सो हेर, वाट इस गिवन, R वेक्टर, मैंनों दित्ता है, U, कॉस, V, फिर आगे, U, साइन, V, और थर्ट साटे कोल है, सी ते वी दे ब्रावर, सी कॉंस्टेक्टर, ठीक है, उन्हों मेरी लोड की दिया, R1 वेक्टर, R1 हुंदा करली आहार, करली यू, तो, साइन, V, तो, साइन, V, थर्ट सी दे ब्रावर, तो, सी पिर अगे, क्योंकि यू नल डिफ्रेंशेट करना, R1, तो साइन, आगे, यू नल की तरह, तो, सी यू होएका, तो साट इकों सी यहा, इस इस सी, तो आर टू वेक्टर ले लिए, तो आर टू वेक्टर कर ली आर वेक्टर नो, कर ली विनल डिफ्रेंटिेट करना, ए आ गया, minus u sin v u cos v फिर आगया 0 तो असी v देना differentiate कार चले है यह आगया unal derivative यह आगया v रहा तो हूँ नो अर 1 2 R 1 2 means R 1 नो unal differentiate तो यह दी values के नहीं आगया unal किता 0 0 3 एज़ दे ही R 2 भी कार साथ देन तो सी R 2 1 R 1 2 होगया तो साथे को R 1 नहीं R 1 2 है कि कुमेंटे नो मैं दो आर्थो कार देना this values R 1 2 उने नो सच v null कर v null किता minus sin v cos v फिर आया 0 ठीका जे होन देखिए R 1 1 वेक्टर तो एननो फिर unal किता ए अगा 0 0 0 एक लोड बेंदी सानो R 2 2 वेक्टर दे एननो वी null करना तो वी null किता माइनस यू कॉस वी माइनस यू साइन वी कॉमा जी लोग जी एस आठे गोल values आ गिया उने इदे तो अपने पैरामेट्रिक find कर साथे पहला आया मेरे कुल E E दी वेल्यू सुन्दी R 1 वेक्टर दा whole scale जैने कि R 1 दा अपने आपना dot बड़ाते तो किना आगया cos square भी plus sin square भी plus c square तो किना आगया 1 plus c square तो मैं डारेक्टिव वेल्यू find कर ली 1 प्लस C square तो अगर तैसे विच्छ C दी values है C दी values है तो एदी values के नहीं होजेगी 1 प्लस C square clear हो गहाँ जी उस तो बाद जिस article R1 आ गया जो R2 जिस एह values एक मैंट चेक करना कि मैंनू एह V दिता है तो अगर तैसे V दिता है इन दैट केस आरवन जीरो होजेगा और इत्थे वैल्यू सी आजेगी कोई कर लिए पर रपीट कर देने इत्थे वैल्यू सी आजेगी जो इत्थे सी आया सो आरवन दा टूनल किता ते यही रह गया कोई प्रावलम नहीं आरवन दा वन नल किता होँ़े ठीक है कोरेट फिर आगर 2 दा टूनल किता साखे को भी ठीक है तो की सी दबू कर देड़ के लिवेल्यू सी अजेगी यह दी वैल्यूज आजेगी सी स्केर दे प्राम उस तो बाद अपना ले लिए एफ और एफ किया है आर वन वेक्टर डॉट आटू वेक्टर इस वैल्यू जागे आर वन वेक्टर दिस है और आटू दिस है दोना दा डॉट पर डॉक्ट लॉट सो ए आगया माइनस यू कॉस वाई साइन वाई प्लस यू साइन वाई कॉस वाई जीरो हो गया ठीक है प्लस जीरो इंटू सी सो एफ दी वैल्यूस जीरो आट और जदो एफ जीरो हो जोए ता पैरमेट्रिक कर्वस ओथोगॉनल होनी है याद रहा है उस तो बाद आगया जीरो जीरो बहुन दा आर टू वेक्टर दा ओल्स केर सो आर टू दा अपने आपना प्रोड़क्ट ये आज़ेगा पहले तो यू स्केर फिर आगया सी स्केर सो दिस वैल्यू इस सी स्केर ब्लस यू स्केर तो तुस्वी E दी वैल्यूस फाइंड कर ले, F दी कर ले, ते नाल दे नाल G दी कर ले ये फस्ट मैंगनिजूड आपा फाइंड आउट कर ले, E F दे G नॉर्मल यूनिवेक्टर दा फार्मुला हुंदा, R1 ग्रोस R2 बटा H तो पहला H दी वैल्यूस फाइंड आउट कर ले, so H दी वैल्यूस दा फार्मुला हुंदा, E G माइनस F स्केर, E तो अड़ों करना C स्केर, G करना this, so this is a C स्केर, C स्केर प्लस U स्केर, माइनस F स्केर करना अगर 0, so this value is C स्केर, INTO, C स्केर, PLUS U स्केर, so H दी वैल्यूस आगर, H दी वैल्यूस आगर, H दी वैल्यूस, E G, E दी वैल्यूस कि निया, एक बड़ी चेक कारनो, so E दी वैल्यूस सादे को, 1 आरी है, हाँ, E दी 1 आरी है, त्याना देख्यों कर देख्यों value 1 ही आरी है, calculation check कर लियों, ओ दिना कोई गाल नहीं, होई कोई, A 1 ही आएगा, so this is 1, तो A आगया सादे को, C square plus U square, कोई काल नहीं हो, value दी पहना, और कुछ नहीं है, so this H भी find out कर लिया, C square plus U square, so N cap दकी फार्मूला हुंदा, यह हुंदा, R 1 vector, cross R 2 vector, बटा H, यह हुंदा न, so तुसी 1 by H, बार लिख लिया, और R 1 vector, तो I cap, J cap, K cap, this values आगया, और R 1 vector दी value पूट कारती, फिर R 2 दी कारता हैंगे, ठीक है जी, so एथे तो article R 1 दी values कारती, एथे तो article R 2 दी होजेगी, so R 1, R 2 जदो दुसी सब्सकार लोगे, तो article एथे तो N cap दी values आजेगी, simplify, cross product कारते हैंगे, तो N cap basically की आगया, article unit normal vector आगया, unit normal vector to surface, to surface.